हाय गार शम्राइक हो अजयिक गंगोज और अजय हम बात करेंगे कि फार्मसिट्ट्ट रिईिस्ट्रिस छोले जा सकते हें अप अपने फार्मसिट्टी तो के लोगे! तो उसका अंसर है नहीं एक pharmacist केवल एक ही medical store या pharmacy खोल सकता है अगर आप rental receipt पे देते हो जो की ethical practice नहीं है फिर भी वो इडिया में अगर हम factly बात करते हैं तो काफी common challenge में हैं, काफी common practice है इडिया में pharmacist जो registration है उसको देना rental receipt पे common practice है तो हम उसको deny नहीं कर सकते हैं लेकिन वो ethical practice नहीं होती अगर आप बाइला देखा जाए तो अगर आपने अपना pharmacy registration किसी pharmacy store को दिया हुआ है आज ए रेंटल receipt पे या वैसे तो आप नियम के हिसाब से उस medical store पे as a full time employee काम करते हो तो एक परसंट के बद एक ही जंगे full time काम कर सकता है अगर आप जोग भी करते हो और आपने रेंटल बेसिक पे लेसेंस भी दिया हुआ है तो दोनों वो unethical practice है तो उसके एकनिश्ट आपके खिलाब कोई भी action हो सकता है drug department कोई भी action दे सकता है तो वो भी आपको दियान देने के जूरत है और दूसरा यह है कि आप अगर खुद खोल रहे हैं या किसी को आपने अपना लैसेंस दिया हुआ है अपना इजिस्टेशन अपना फार्मस्ट रिजिस्टेशन दिया हुआ है तो आप केवद एक के लिए ही eligible हो जैसा हमने डिस्केस किया है कि आप एक जेंगे ही full time job कर सकते हो तो अगर आपने एक जेंगे अपना फार्मस्ट रिजिस्टेशन दिया हुआ है या एक जेंगे आप काम कर रहे हो medical store पर या खुदका आपने medical store open किया हुआ है तो आप केवद एक ही जेंगे कर सकते हो दूसरी जेंगे आप उसको भी नहीं कर सकते है कंशी कर रहे हुआ तो केवद एक फार्मसिट पर काम करने के लिए eligible होता है फुमित करेंगे इंफरमेशन आपको अच्छी लगी होगी थैंश को और वाच झाल झाल